C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए उर्दू की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए उर्दू की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का पहला सबक।
सफ़ा नंबर एक। सबक नंबर एक। Mera Vatan. नज़्म निगार Safiuddin Ayyar.
ये Mera Vatan है, ये Mera Vatan. वो चिड़िया, वो तोता, वो मैना, वो मोर, वो कोयल, वो बुलबुल, वो कुमरी चकोर, वो झीलों की लहरें, वो दरिया का जोर, वो झरनों का गिरना, वो पानी का शोर, वो सरसब्ज इसके पहाड़ और बन। ये Mera Vatan है, ये Mera Vatan.
सफ़ा नंबर दो।
वो गल्ले, वो मेवे, वो तरकारियाँ, वो खुश रंग फूलों की गुलकारियाँ, वो सरसब्ज बागों की फुलवारियाँ, वो सैराब और खुशनुमा क्यारियाँ, ज़मीनें वो ज़रख़ेज़ दिलकश चमन। ये Mera Vatan है, ये Mera Vatan.
सफ़ा नंबर तीन।
पहाड़ों का मंजर, बनों का समा, हैं इनमें हजारों ही चश्मे रवां। कहाँ तक बयां इसकी हों खूबियाँ, है फिरदौस का इस चमन पर गुमां। ये बाग़े इरम है, ये बाग़े अदन, ये Mera Vatan है, ये Mera Vatan.
सफ़ा नंबर चार। मानी याद कीजिए।
कुमरी,
फाख्ता की किस्म का एक परिंदा, उसकी आवाज़ निहायत गूंजदार होती है।
चकोर,
तीतर की किस्म का एक परिंदा, उसे चांद का आशिक भी कहते हैं।
बन,
जंगल,
सरसब्ज,
हरा भरा, तरोताज़ा।
गल्ले,
अनाज,
मेवे,
खुश्क फल, बादाम, अखरोट और किशमिश वगैरह।
तरकारियाँ,
सब्जियां,
गुलकारियाँ,
नक्काशी करना, गुलबूटे बनाना, फूल तराशना।
सैराब,
पानी से भरा हुआ, तरोताज़ा।
ज़रख़ेज़,
जिस ज़मीन में पैदावार ज़्यादा होती है, उपजाऊ।
चश्मा,
ज़मीन से उबलता हुआ पानी या सोता।
रवां,
बहता हुआ,
फिरदौस,
जन्नत, बहिश्त,
गुमा,
शक, शुबा, वहम,
दिलकश,
दिल पसंद, दिल को लुभाने वाला,
बाग़ इरम,
जन्नत का बाग,
बाग़ अदन।
जन्नत का वो बाग जिसमें हज़रत आदम को रखा गया था। सफ़ा नंबर पाँच। सोचिए और बताइए। सवाल एक।
शायर ने नज्म में किन किन परिंदों का ज़िक्र किया है?
सवाल दो।
दिलकश चमन किसको कहा गया है?
सवाल तीन।
है फिरदौस का इस चमन पर गुमा, इस मिसरे से क्या मुराद है?
सवाल चार।
इस नज्म में हमारे वतन की क्या क्या खूबियाँ बयान की गई हैं?
सवाल पाँच।
इस नज्म के शायर का नाम लिखिए।
सवाल छः।
शायर इस नज्म में क्या पैगाम देना चाहता है?
यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
दरिया,
पहाड़,
वतन,
मंजर,
चमन।
समा,
इमला दुरुस्त कीजिए।
तरकारियाँ,
बागों,
मंजर,
वतन।
सरसब्ज।
मिसरे मुकम्मल कीजिए।
एक, वो चिड़िया वो तोता, खाली जगह।
दो, खाली जगह, वो कुमरी चकोर।
तीन, वो सरसब्ज इसके खाली जगह।
चार, खाली जगह, ये Mera Vatan.
वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए।
चिड़िया,
बुलबुल,
झील,
दरिया,
झरनों,
पहाड़,
मेवे। इमला दुरुस्त कीजिए।
ते रे काफ अलिफ रे ये अलिफ नून गुन्ना, तरकारियाँ।
बे, अलिफ, गाफ, वाव, नून गुन्ना। बागों,
मीम नून ज़्वाद रे, मंजर।
वाव, ते, नून, वतन।
स्वाद रे सीन बे जे, सरसब्ज।
मिसरे मुकम्मल कीजिए।
एक, वो चिड़िया वो तोता, खाली जगह।
दो, खाली जगह, वो कुमरी चकोर।
तीन, वो सरसब्ज इसके, खाली जगह।
चार, खाली जगह, ये Mera Vatan.
वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए।
चिड़िया,
बुलबुल,
झील,
दरिया,
झरनों,
पहाड़,
मेवे,
तरकारियाँ,
बाग,
फुलवारी,
क्यारी,
मंजर,
चश्मा।
खूबियाँ। सफ़ा नंबर छः।
मिसरों को सही तरतीब से लिखकर शेर मुकम्मल कीजिए।
वो गल्ले वो मेवे वो तरकारियाँ, वो सैराब और खुशनुमा क्यारियाँ। कहाँ तक बयां इसकी हों खूबियाँ, वो झरनों का गिरना वो पानी का शोर, वो सरसब्ज बागों की फुलवारियाँ, है फिरदौस का इस चमन पर गुमा। वो झीलों की लहरें वो दरिया का ज़ोर, वो खुश रंग फूलों की गुलकारियाँ।
अमली काम।
इस नज़्म को ज़ुबानी याद कीजिए।
गौर करने की बात।
इस नज़्म में Mera Vatan के उन्वान से वतन की अहमियत बयान की गई है।
इस नज़्म में हमारे मुल्क की खूबियाँ मुख्तसर तौर पर बयान की गई हैं।
हमारे वतन की मोहब्बत और वतन दोस्ती के जज्बे को नज़्म में उभारा गया है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का पहला सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक दो आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.